हेलो दोस्तों, मैं हूं पप्पू और आज इस video में हम जानेंगे cng aur lpg क्या है और यह भी जानेंगे कि cng aur lpg ka full form क्या होता है, cng aur lpg me kya antar hai। तो एक एक चीज़ को बड़े ही आराम से समझाऊंगा, देखते चलिए। CNG इसका full form होता है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, हिंदी में होता है संपीड़ित प्राकृतिक गैस। ओके, इसका उपयोग LPG, petrol, diesel आदि के स्थान पर किया जाता है। यानी अगर LPG, petrol और डीजल नहीं होंगे तो इनके जगह पर हम CNG gas का उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर CNG gas diesel, petrol और LPG की तुलना में कम से कम प्रदूषण होता है। यानी अगर डीजल पेट्रोल जो है बहुत सारा प्रदूषण फैलाता है, लेकिन वही अगर हम CNG का उपयोग करेंगे तो कम प्रदूषण फैलेगा। ठीक है, अब देखिए CNG gas का अधिकतर उपयोग बड़े वाहनों में किया जाता है, जैसे में देख सकते हैं बस में किया जाता है और इसके अलावा थ्री व्हीलर और टैक्सी आदि में भी किया जाता है। ओके, तो चलिए अब हम समझते हैं LPG गैस के बारे में। LPG जिसका full form होता है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, हिंदी में होता है द्रवित पेट्रोलियम गैस। ओके, जिसे हम रसोई गैस के नाम से भी जानते हैं। ओके, तो LPG का उपयोग ज़्यादातर रसोई में खाना बनाने के लिए करते हैं। ठीक है, और ये रसोई में खाना बनाने का एक प्रमुख साधन है। यह ऐसा गैस है जो पूरी तरह से जल जाता है और जलने पर धुआं का उत्पादन भी नहीं करता है। इस गैस के इस्तेमाल से खाना जल्द ही पक जाता है, जिससे समय की भी बचत होती है। ओके, तो I hope आप समझ गए होंगे कि LPG और CNG गैस में क्या अंतर है। ठीक है, तो ये चीज़ आप आसानी से याद रखिएगा। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।